सुहाना ने पेड के पीछी से ज्ञांकते हुए देखा तो आदित्य वहां नहीं था वो बाहर आते हुए बोली अब ये आदित्य कहां चला गया सुहाना ने आसपास भी देखा लेकिन आदित्या वहां कहीं नहीं था सुहाना फिर सामने वाले रास्ते में आगे बढ़ने लगी जाते जाते सुहाना ने देखा कि ये जगह जानी पहचानी सी लग रही थी तभी उसी अचानक आदित्या दिखा आदित्या को देखकर सुहाना तेजी से अपने कदम बढ़ाते हुए उसके तरफ गई लेकिन जैसे ही आदित्या आगे जाकर रुका सुहाना चौंग गई आदित्या हवेली के बाहर खड़ा था सुहाना ने पीछे मुड़कर देखा तो वो जंगल से हवेली जाने का कोई दूसरा रास्ता था वो हवेली के पीछे बाले हिस्से में खड़ा था सुहाना ने मन ही मन सोचा आखिर ये आदित्या के लिए हवेली के बाहर क्या करने आया है आखिर आदित्य क्या करना चाता है आदित्य हवेली की तरफ जाही रहा था कि तभी सुहाना ने तुरंट उसे पीछे से आकर रुका रुक जाओ आदित्य सुहाना की आवाज सुनकर आदित्य चौकते हुए पीछे मुड़ा वो सुहाना को वहाँ देखकर हैरान रह गया उसने पूछा तुम यहाँ क्या कर रही हूँ सुहाना तुम हवेली के अंदर जाने के लिए सोच भी कैसे सकते हो मैं तु बस पंचायत से लोट रही थी और फिर तुमें देखा आखिर तुम अंदर क्यों जा रहे थे सुहाना ने कहा आदित्य ने हैरानी के साथ पूछा पंचायत वो भी जंगल में लेकिन क्यों इस पर सुहाना ने कहा पहले तुम मेरे सवाल का जवाब दो आखिर तुम क्या सोचकर हवेली के अंदर अकेले जा रहे थे? तुम्हें पता है ना कि अंदर कितना खत्रा है? खत्रा? कैसा खत्रा? तुम्हें कैसे पता अंदर खत्रा है? आदित्या ने हैरानी से पूछा. तभी सुहाना ने कहा, क्या? तुम्हें नहीं पता कि किशोर के पिता के साथ क्या हुआ था? इस पर आदित्या ने चौकते हुए कहा. उस बात का इस हवेली से क्या लेना देना तो मुझे समझाओगी? सुहाना ने सोचते हुए कहा. जब तुम बीमार थे तब बहुत कुछ हुआ था आदित्या. फिर सुहाना ने आदित्या को सब कुछ ब एक डायन की वजह से? ये कैसे हो सकता है सुहाना? तब ही सुहाना ने कहा, आदित्या मैं जानती हूँ, तुम्हें इन बातों पर भरोसा नहीं है, लेकिन मेरी बात पर यकीन करो, देखो मुझे यहां किशोर की ये पेंटिंग मिली है, उसने इसी जंगल की तस्वीर बनाई ह मुझे तो लग रहा है कि कुछ बुरा होने वाला है। इसके बात सुहाना ने किशोर की कही बात बताई। और उन्हें मैंने खुद देखा था। तब ही आदित्य ने सुहाना को हिलाते हुए कहा। फिर आदित्य और सुहाना वहां से निकल गए। जंगल से जाते हुए सुहाना ने आदित्य से पूछा। वैसे तुम हवेली के अंदर क्यों जाना चाहते थे। आदित्य अपनी जेब से एक तस्वीर निकाल कर सुहाना को दिखाते हुए बोला। क्या ये वही फोटो है जो तुम उस दिन मुझे दिखाने लाए थी। आदित्य ने हामी भरते हुए कहा। लेकिन तुम क्यों पूछ रही हो। सुहाना ने कहा। उस कमरे के बारे में और वहां उस रोती हुई आवास के बारे में भी बताया। जिसे सुनकर आदित्य के होश ही उड़ गए थे। कुछ देर आदित्य सोचता रहा। फिर उसने कहा। इतना कुछ हो गया और मैं अपनी ही दुनिया में खोया हुआ था। सुहाना मुझे उस हवेली के अंदर जाकर देखना ही होगा। तभी सुहाना ने आदित्य की बात को कारते हुए कहा। आदित्य अभी फिलहाल इस पेंटिंग को देखो। ना जाने मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि किशोर किसी मुसीबत में है। जहां एक तरफ सुहाना किशोर को लेकर परिशान थी, वहीं दूसरी तरफ काकी अपने कमरे में ध्यान लगा कर बैठी थी। तभी उनके पीछे से एक अंजान शक्स ने काकी के पास आकर पूछा। अब हमें क्या करना चाहिए। ये सुनकर काकी ने जट से अपने आखे और मुस्कुराते हुए कहा, लगता है अब मुझे इसे भी मारना पड़ेगा। इतना कहकर काकी जोर-जोर से हसने लगी, फिर वो अपनी जगा से उटकर खिरकी के बाहर जाकते हुए बोली, जैसे मैंने कहा था, ठीक वैसे ही करना। एक तरफ कमरे में काकी के मन में कुछ चल रहा था, तो वहीं दूसरी तरफ, सुहाना जंगल में आदित्य से किशोर के बारे में बात कर रही थी, इससे पहले आदित्य कुछ कहता, उसे जंगल में किसी के चीखने की आवास सुनाई दी, आदित्य और सुहाना दोनों ही उस आवास को सुनकर चौक गए, और दोन आदित्य ने की आवाज तो उसे भी सुनाई दी थी। आदित्य ने पूछा, ये आवाज सच में किशोर की है या किसी और की। तभी सुहाना ने कहा, चाहे जिसकी भी हूँ आदित्य हमें चल कर देखना चाहिए, अगर सच में कोई मुसीबत में हुआ तो। आदित्य ने चौकते हुए कहा, ये तुम इतने यकीन के साथ कैसे बोल सकती हो, ये मौसम इस तरह अचानक बदल गया इसलिए, सुहाना ने कहा, और इतना कहकर, अचानक सुहाना बोलते बोलते रुग गई, उसने मनही मन सोचा, मैं अभी आदित्य को कुछ नहीं बता सकती, क्योंकि बताने का कोई पायदा नहीं है, ये विश्वास ही नहीं करेगा। मैं कुछ पढ़ रही थी, वो पढ़ते पढ़ते बोली, इनको मुझे किसी दिन ट्राय करके देखना होगा। और इतना कहकर उसने अपनी नजर घड़ी की तरफ गुमाई और उसने कहा, ये आदित्य है कहा, कितनी देर से बाहर है, शाम होने वाली है, हे भगवान कितना अच्छा था वो जब उस पर टोटका किया हुआ था। और अब तो इसी बीच अचानक से हॉल में रखा फोन बजने लगा, फोन की आबाज सुनकर कुसुम चिरते हुए कमरे से बाहर निकली और फोन उठाते हुए कहा, हेलो कॉन, तभी कॉल के दूसरी तरफ से किसी ने कुछ कहा, उसकी आबाज सुनकर कुसुम के चेहरे पर उसने जट से कहा, अरे बिलकुल, तुम आज क्या अभी आजाओ, कबसे मैं तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ, आओ, जल्दी आओ, इतना कहकर कुसुम ने फोन रख दिया, उस कॉल के बाद कुसुम के चेहरे पर एक अलग ही खुशी चाई हुई थी, वो इधर से उधर नाचती हुई गुन-गुनाने लगी, उसने मुस्कुराते हुए कहा, बस, अब वो आ जाए, तो मेरी सारी परेशानिया दूर हो जाएंगी, उसके बाद मैं अपने बाग की कामों में ध्यान दे सकती हूँ, जहां एक तरफ कुसो में कॉल के बाद इतनी खुश थी, वहीं दूसरी तरफ जंगल में सुहाना और आदित्य बौक लाए हुए से थे, सुहाना आवास का पीछा करते हुए, एक बड़े से पेर के नीचे जाकर खड़ी हुई, आदित्य भी हापते हुए उसके पीछे आया, उसने कहा, क्या हुआ, मैं ठक गया हुँ सुहाना, कहा है तभी सुहाना ने आदित्य को चुप करवाते हुए सामने देखा, और सामने देखकर सुहाना के होश ही उर गए, वो वहीं खड़े थर-thर आती हुई कापने लगी, सुहाना ने हकलाते हुए कहा, सामने देखो आदित्या, आदित्या ने अपने माती के पसीने को पोचते ह आगे की ओर देखा, सामने एक औरत हवा में बिना किसी सहारे के लटक रही थी, उसकी लंबी काली चोटी हवा में नागिन की तरह लहरा रही थी, आदित्य उस औरत को देख कर सक पका गया, वो कापते हुए उस पेड के पीछे चुप गया, सुहाना ने आदित्य को समालते तो भी मेरी बातों पर यकीन नहीं हो रहा था ना, लो अब ये देखो अपनी आखो से, फिर आदित्य और सुहाना उस पेड के पीछे से जाखते हुए देखने लगे, उस औरत के पैर हवा में उल्टे मुडे हुए थे, जिसे देखकर आदित्य की रूह काप उठी, उसने गौर से देखते हुए कहा, ये तो डायन है, तब ही उस डायन की सुर्ख लाल आखे चमकने लगी, उसने नीचे देखते हुए कहा, भले तुम छोटे हो, लेकिन चाहे छोटा हो या बड़ा, जो कोई मेरे रास्ते में आएगा, उसकी यही हालत होगी, उस दिन जो तेरे ब उस डायन की खौफनाक आवाज पूरे जंगल में गूंजने लगी, तब ही सुहाना की नजर नीचे जमीन पर पड़ी, नीचे किशोर कापते हुए गिरा पड़ा था, किशोर को देखकर सुहाना वहां से बाहर निकलने ही वाली थी, कि आदिते ने उसे रोक लिया, आदित ने कहा, लेकिन सुहाना हम एक डायन का मुकाबला नहीं कर सकते हैं, वो डायन है और हम आम इनसान, हम बस इस वक्त खुद को बचा सके, वही बहुत बड़ी बात है। किशोर को बचाने के चक्कर में आदित्य के जान को खत्री में डालती या खुद फस जाती, तो वो अपनी बच्ची को कभी नहीं बचा पाएगी। सुहाना खुद को समालते हुए, किशोर को देखे जा रही थी, वो बहुत ही डरा और सहमा सा नीचे पड़ा हुआ था। तभी पलक झपकते ही उस डायन ने किशोर को अपनी चोटी से हवा में उठा लिया, जिसे देखते ही देखते उस डायन की आसपास एक बवंडर बनने लगा, जिसे देखतर किशोर भी डर के बारे चिलाने लगा, कोई तो बचाओ, कोई है। ये दोनों कहां गायब हो गए। सूरज अब पूरी तरह से ढल चुका था और आसपास अंहिरा चाने लगा था। उधर दूसरी तरफ कुसुम के घर पर कोई जोर-जोर से दर्वाजा पीट रहा था। जिससे सुनकर कुसुम घबराती हुई अपने कमरे से बाहर निकली। उसने दर्वाजे के पास आकर कहा। कौन है? लेकिन किसी ने जवाब नहीं दिया, वो शक्स बस दर्वाजे को पीटे जा रहा था। कुसुम ने जैसे ही दर्वाजा खोला, तो उसके चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान छा गई। उसने सामने से देखा तो वहाँ एक औरत खड़ी हुई थी। देखने में तो वो कुसुम से तीन-चार साल बड़ी लग रही थी। उस औरत ने अंदर आते हुए कहा, नमस्ते दीदी जी, माफ करना जरा देरी हो गई। तभी कुसुम ने कहा, अरे कोई बात नहीं जिलमिल, और कितनी बार बोलू तुझे कि मुझे भाबी बोला कर। जिलमिल अंदर आकर पूरे घर को देखने लगी, उसने मुस्कुराते हुए कहा, अरे भाबी जी ठीक है, और जब मैंने पिछले महीने आपसे पूछा था, तब तो आपने मना कर दिया था, और अब बिना पूछे आपने बुला लिया, ये सुनकर कुसुम ने चिरते जिलमिल ने घबराते हुए कहा, अ वो, वो सब छोड़ो अब, तू बता, तुझे काम करना है या वापस जाना है, इस पर जिलमिल ने घबराते हुए कहा, भाबी जी आप तो नराज हो गई, मैंने तो ऐसी पूछ लिया, आप रुकिए, मैं अभी किचिन में जाकर देखत और इतना कहकर, जिलमिल वहां से किचिन के तरफ चली गई, कुसम मन ही मन मुस्कुराते हुए बोली, आप जिलमिल करेगी घर के सारे काम, और मैं करूंगी अपनी किताब पर काम, जिलमिल जैसे ही किचिन में पहुँची, उसने अपने आसपास नजर दोडाते हुए देख और फिर एक बार किचिन से बाहर आई, उसने देखा हॉल खाली था, कुसम अपने कमरे में चली गई थी, तभी अचानक जिलमिल ने अपनी सारी के पल्लू से एक छोटी सी पोटली निकालते हुए कहा, बस ये काम मैं सबसे पहले करती हूँ, तब जाकर मैं अपने आगे के कामों को अंजाम दे सकती हूँ, इतना कहकर उसने उस पोटली को खोला, और उसके अंदर जो पाउडर था, उसे गैस के पास रखी दाल में मिलाने लगी, जिलमिल पाउडर को मिलाते हुए किचिन के बाहर देखती रही, और उसके बाद उसने उस पोटली को अपनी सारी के पल्लू में फिर से बांद लिया आखिर क्या मिला रही थी जिलमिल दाल में और क्या थे उसके इरादे आखिर किशोर को डायन कहां ले गई और क्या करेंगे सुहाना और आदित्या जानने के लिए सुनते रहिए दियोना सिर्फ पॉकेट एफम एप पर